C.I.E.T. and C.E.R.T. द्वराप प्रस्तुत हैं कक्षा तीन के छात्रों के लिए कारिक्रम घरेलू जंगली दोस्तों, एक गाउ में एक किसान रहता था उसके पास कई घरेलू जानवर थे बैल थे हल चलाने के लिए गाई और फैंस थी दूद देने के लिए और एक कुट्ता भी था जो किसान के खेट की और घर की रखवाली करता था उसने एक मोटी सी बिल्ली भी पाल रखी थी जानते हो क्यों? हाँ घर के चुहों को खा जाने के लिए दोस्तों उसके पास एक घरेलू जानवर और भी था उसका नाम था गुलगुल हाँ गुलगुल किसान बड़ी शान से गुलगुल पर सवारी करता था गाउं के पास ही घना जंगल था उसमें बहुत से जंगली जानवर रहते थे खुंखार शीर चीते लकड बगगे भालू भेड़िये तेज भाग में वाले हिरन बारा सिंगे खरगोश भारी भरकम फाथी और गेंडे भी थे पेड़ों पर रहते थे गिद्ध, बाज, चील इसी जंगल में रहते थे चालाक, लोमड़ी और गीदर वे कभी कभी गाउं में भी आ जाते हर्बूजा, तर्बूज, गन्ने, गुड़ या किसी मरे हुए घरेलू पशु का मांस खाने के लिए दोस्तो, एक बात की बात है, लोमड़ी ने गुल-गुल उट को देखा इतना मोटा ताजा उट देखकर, लोमड़ी के मुँ में पानी भराया वो मन ही मन सोचने लगी अगर इस उट का मांस मुझे खाने को मिल जाए, तो कितना मजा है मगर मैं तो इसका शिकार भी नहीं कर सकती हूँ कोई तरकीत सोचनी चाहिए फिर लोमड़ी भागी भागी जंगल के राजा सिंग के पास आई जो कुछ दिन से बीमार चल रहे थे और बोली तेर माराज की जै माराज, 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 गाउं में एक बहुत मोटा तहड़ा उंठ है वो इतना तंदरुप है कि उटका माराज खाकर आपकी बीमारी बिलकुल चुमंतर हो जाएगी और कुछ बटा-खुटा है, मुझे भी मिल जाएगा आलो मुड़ी बैन, कहती तो तम ठीक हो पर मैं ठेरा बीमार और बुढ़ा मैं कैसे उसका शिकार कर पाँगा महराज, उटको आपके पास कर तो मैं ला सकती हूँ बस फिर आप एक छपटा मार कर उसका काम तमाम कर दीजिएगा हाँ, ये तो तम ठीक कहती हो पर तुम उसे यहां तक लाओगी कैसे हम महराज, आप बेशिक्र हैं, मैं गीदर काका और भालू दादा के साथ जाकर अभी बुला लाती हूँ उस मोटे भाजे उटको दोस्तों, गीदर, लोमडी और भालू तीनो जंगली जानवल पहुंचे उट के पास गुलगुल पेर की छाया में बैठा था जीदर चुप चाप गुलगुल के पेरों के पास माथा तेक कर बैठ गया भालू हाथ जोड कर खड़ा हो गया और लोमडी बोली बधाई हो बधाई हो बधाई हो गुलगुल भाई बधाई हो हम सभी जंगली जान्वरों ने मिलकर तुम्हे अपना राजा जना है अब छोड़ा किसान का बोजा ढोना और चल कर जंगल का राज़ पोड़ समालो अए मैं मैं राजा अरे जंगल के जंगली जान्वरों का राजा तो सिंग होता है मैं तो एक घरेलू जान्वर हूँ हाँ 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 वैया गुलगुल तुम सीधे सादे घरेलू जान्वर हो अरे तभी तो हम सबने तो है अपना रोजा चुना है क्योंकि तुम हम जंगली जान्वरों को कभी सताओगे नहीं और खेल अरे तुम इतने लंबे तगरे हो सुंदर हो हाँ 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 हूँ तो मैं सुंदर ही मगर तुम्हारा राजा सिंग वा गुलगुल भाई तुमने क्या बात कही वो तो अब बहुत बुड़ा कमजोर और बीमार हो गया है अई मरने ही वाला है समझो उसने भी हम सब जंगली जानवरों की बात मान ली है मरने से पहले उसने तुम्हें राजा बनाने के लिए बुलाया है देखना हम कई जंगली जानवरों तुम्हें इज़त के साथ लेने आए हैं गलगल भाईया अब अब जंदी चलो मगर मुझे ही क्यों बुलाया है लोमरी बेहन मुझे भी बड़ा और तगड़ा है हाथी हाथी तुमसे बड़ा और तगड़ा तो है अरे मगर भाईया वो तो जंगली पशु है जंगली तुम्हारी तरह घरेलो नहीं है तुम कितने सुदर हो बलवान भी हो और सबसे बड़ी बात यह है कि तुम्हारी गर्दन हमेशा उचियत है राजा की तरह दोस्तो भोला भाला घरेलो पशु उच चाला क्लोंबडी की बातों में आ गया और सिंग के पास चला गया सिंग ने गुलगुल को अपने पास आते ही ठत से दवशा और भाड़ा फिर वे जंगली जानवल उस बेचारे उन्ट को खा गए वावा बड़ी मजेतार थी कहानी गुलगुल की हाँ और तुमने देखा इस कहानी में दो तहे के पशु थे चंगली पशु और घरेलू पशु जो पशु गाओं शहरों घरों और बस्तियों में या उनके आसपास रहते हैं उन्हें घरेलू कहते हैं गुलगुल उन्ट घरेलू पशु था गाओं में किसान के पास रहता था इसी तरह और भी बहुत से घरेलू पशु हैं जैसे गाए, भैंस, बकरी, भेर ये दूस देने वाले घरेलू पशु हैं बैल, खोड़ा, भैंसा, खचर ये भी घरेलू पशु हैं ये गाड़ी खीचते हैं, बोजा ढोते हैं और हाँ बोजा ढोने वाला एक घरेलू पशु और भी है बहुत भोला भाला सीधा साधा जानते हो क्या नाम है उसका सोचो सोचो याद आया हाँ गधा हाँ गधा इसे धेंचुराम भी कहते है जब जे रेंखता है तो कैसे बोलता है अहाँ बताओ धेंचू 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 गधा रेंकता धेंचू धेंचू बोजा लादो जटपट खेंचू बोलो बोलो गधा रेंकता धेंचू धेंचू बोजा लादो जटपट खेंचू तो भई घरों में रहने वाला ये पशू भी कैसा पशू है घरेलू पशु यहाँ इसी तरह दूसरे घरेलू जानवरों के नाम बताओ बोलो बोलो चुहा बंदर बिल्ली कुटा यह सब तो हुए घरेलू पशु इसी तरह कुछ पक्षी भी घरेलू होते हैं जैसे कववा, कबूतर, गौरईया यह पक्षी हमारे घरों की मुंडेर पर, छटों पर या गाउं में आसपास के पेड़ों पर बैठे रहते हैं घर के आंगन में आकर भी बैठ जाते हैं हम इनको कैसे पक्षी कहते हैं? बताओ, हाँ, वही खरेलू हाँ, और जो पशु पक्षी जंगल में रहते हैं, वे हैं जंगली, जैसे हाँ, तो भई, एक जंगली जानवर और है, वो है तो जंगली, मगर हम उसे अक्सर अपने गाउं या बस्ती में देख लेते हैं हाथी, नहीं, नहीं, ये तो घरेलू है, अरा नहीं भई, ये जंगली है, हाथी और लंगूर भी जंगली है, ये कभी-कभी बस्तियों में दिखाई तो देते हैं, मगर इनका असली घर तो जंगल है हाथी जंगल में ही रहते हैं, जुन्ड बना कर पशू पकिये सारे उपियोगी और त्यारे छत्मुडेर पर बैठे कववा तोता चिडिया रानी पुडन कबूतर करे गुतरगूं मैं न कहे कहानी घर में घुडा गाए फैस खाते हैं दाना पानी बंदर कुता बिल्ली बच्छडा करे अजब शैतानी हैं ये सभी घरेलू रहते निस्तिन पास हमारे पशू पकिये सारे उपियोगी और त्यारे चंगली और खुंखार है भालू बाग संग और कीते च्याला की में स्यार लोमडी से नहीं कोई जीते केने बड़े लड़ा के हाती सूर से पानी तीते इसी तरह के पशू का जीवन जंगल में पीते गिध तील भी जंगली उरते नभ में पंक पतारे पशू पकिये सारे उपियोगी और त्यारे प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत प्रस्तुत